नवश्कार मैं हूँ प्रग्या बिहारी निउस में आपका स्वागत है आज है 12 दिसंबर दिन मंगलवार खबरों के ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्ख्यों पर बिहार में शुरू हुआ लैंड कनवर्जन पोटल मिलेगा येला अप्राद और अप्रादियों की सूशना देने के लिए स्टोल फ्री नंबर को कड़े से सिच्छा विभाग ने D.E.O. को दिया एक और नया टास बिहार में बढ़ेगी कंकरी भारत और साउथ अफरिका के बीच खेला जाएगा आज दूसरा T20 मुकाबला अब चले बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों के ओर विस्तार से उत्राखंड अधिनस्त सेवा चेर्ण आयोग में 236 पदों पर निकली भरती उत्राखंड अधिनस्त सेवा चेर्ण आयोग के द्वारा ट्रांस्पोर्ट, कॉंस्टेबल, एकसाइस कॉंस्टेबल, डिप्टी, एकसाइस इस्पेक्टर, हॉस्टल मैनेजर, ग्रेट तीन और हाउस कीपर के कुल 236 पदों के लिए भरती निकाली गई है ऐसे में वो लोग जो इसके लिए आविदन करना चाहते हैं वह UK SSSC की अधिकारिक वेबसाइट SSSC.uk.gov.in पर जाकर ओल्लाइन तरीके से अपना आविदन कर सकते हैं बता दे कि आविदन करने की अंतिम तारिक 31 दिसंबर 2023 तक निर्धारित की गई है इसके लिए अगर सैचनिक योगिता की बात करें तो आविदन को किसी भी मानता प्राप्त बोड या संस्थान से एक अक्छा बारवी पास होना अनिवारे है वहीं सिजड़ी अन्य जानकारी के लिए एक बार जारी के गए नोटिफिकेशन को ज़रूर देख ले बिहार में शुरू हुआ लैंड कनवर्जन पोडल मिलेगा येला बिहार में ओदोगी करण की प्रक्रिया को बढ़ाया जा सके इसके लिए बिहार सरकार के राजिश्व एवं भूमी सुधार विभाग के द्वारा एक महत्पुन कदम उठाते वे क्रिसी भूमी को गैर क्र इसी प्रियोजनों के लिए संपरिवर्तन की पूरी प्रक्रिया को ऑनलाइन कर दी गई है बतादे किस कारी को करने के लिए विभाग के ओर से एक पोर्टल भी तयार किया गया है जो कि landconversion.bihar.gov.in है से में अब कोई भी उद्यमी घर बैठे इस पोर्टल पर जाकर अबिदन कर सकते हैं और साथी land conversion प्रमान पत्र को ऑनलाइन डाउनलोड भी कर सकते हैं वहें सब के अलावा अब भुक्तान की प्रक्रिया को भी ऑनलाइन कर दिया गया है ऐसे में अब निस्पक्षता एवं पार्दर्शता को बढ़ावा मिलेगा और उद्यमी वर्ग को सर लगु नदी के किनारी पर स्थित है वैसे इस मंदर का वर्णन रामाएन में भी है लेकिन वर्तवान में स्थित मंदर का निर्मान इंदौर की महरानी अहल्या बाई द्वरा कराया गया था विश्नुपद मंदर सोने को कसने वाला पत्थर कसौन से बना है जिससे जिले के अत्री प्रखन के पत्थर कटी से लाया गया था इस मंदिल की उचाई करीब 100 फीट है सभी मंडप में 44 पिलर है इस मंदिल की भविता और व्यवव अद्भुत है जैसा की नाम से पता चलता है विश्णुपद मंदर 40 से मी लंबे पदचिन के लिए प्रसद है जिसमें संकम चक्रम और गधम सहित नौ प्रतीक हैं कहा जाता है कि ये भगवान विश्णुपद के अस्त्रों का प्रतीक है विश्णुपद जिसे धर्मश्रिला के नाम से भी जाना जाता है एक ठोश चटान पर उतकर्ण है और च अकर्शित बनाता है ऐसी भी मानेता है कि पित्रों के तरपन के पश्चात समंदिर में भगवान विश्णुपद के चर्णों के दर्शन करने से समस्त दुखों का नास होता है एवं पूरवजपुने लोग को प्राप्त करते हैं अपराद और अपरादियों की सूशना देने के लिए इस टोल फ्री नंबर को कड़े सेव बिहार में अपराद और अपरादियों पर नकेल कसने के लिए बिहार पुलिस अलर्ट मोड में है बता दी कि बीतल दिन बिहार पुलिस मुख्याले के अपर पुलिस महानिदेशक म ख्याले जेस गंगवार के द्वारा जानकारी देते वें बताये गया कि राज्ये में हत्या रेप और लूट जैसे गंभीर अप्राधों की जानकारी देने के लिए टोल फ्री नंबर 144 32 जारी किया गया है उन्होंने बताये कि इस नंबर पर जिस भी व्यक्ति के द्वारा सूशना दर्ज की जाएगी इस नंबर पर 24 घंटे और 7 दिन सूशना दी जा सकती है एडी जी जितंदर सिंग दंगवार के द्वारा दी जानकारी के नसार इस नंबर पर देश के किसी भी कोने से सूशना दर्ज की जा सकती है प्यादिंग विभाग के दौर, एक खास योजना बनाई गई है, जिसके तहथ विभाग के ओर से परटकों को लुभाने के लिए राजजे में हलिकाप्टर जीवां सेवा की शिरवात की गई है, वही इसमें सबसे खास बात ये है, कि इस हलिकाप्टर को ना किवब परटक अ इसके साथ ही चार्टर बुकिंग की भी सुभधा उपलब्द है जिसमें एमर्जनसी रस्क्यों भी शामिल है हाला के फिलाल या सेवा एरपोर्ट से एरपोर्ट दी जाएगी मालुमों कि सेवा के शुरवात परेटिन विवाक के सचीव अभय कुमार सिंग, उद्योग मंतरी समीर महासेट, कृसी मंतरी कुमार सरवजीत के दौरा गया में शुरू की गई है जिसमें गया, बोदगया और राजगीर के सभी धार्मी कस्थलों के एरियल व्यू का मजाली आ जा सकता है नव नुक्त सिक्षकों को तीन कैटेगरी में मिलेगी आवास बिहार लोक सेवा आयोक से चर्ण सभी नव नुक्त सिक्षकों को बिहार सरकार की ओर से तीन कैटेगरी में आवास मिलेगा हाला किसके लिए पहले सिक्षकों को आवीदन पत्र लिखकर अपने इक्षा बतानी होगी मालमोग जिला सिक्षा काड़याले के द्वारा स्कूलों को आवीदन पत्र भेजा गया है जिसे नव नुक्त सिक्षकों को भरना है इसके बाद उस आवेदन के आधार पढ़ी सिक्छकों के द्वरा दी गई जानकारी के नुसार उनके लिए आवास का निर्मान कराया जाएगा आपके जानकारी क्लिवता दी कि बिहर सरकार के ओर से सभी नवनुक्त सिक्षकों को जो तीन कैटेगरी के घर दिये जाएंगे उनमें एक कमडे वाला घर, दो कमडे वाला घर और तीर कमडे वाला घर सामिल होगा वहीं जो सिक्षक मकान लेंगे उन्हें आवास ये भत्ता नहीं दिया जाएगा और जो सिक्षक आवास नहीं लेंगे उनके खाते में सीधे आवास की राशी भेज दी जाएगी मालम हो कि आवेदन करने के दौरान सिक्षकों को जिन बातों की जानकारी देनी होगी उसमें सबसे पहले ये बताना होगा कि वे नियोजिस सिक्षक है या BPSC अध्यापक सिक्षा विभाग द्वारा उपलब धकड़ाई मकान में रहना चाहते हैं या नहीं एक कमरा, दो कमरा या तीन कमरा का घर चाहिए क्या आप अपना मकान दूसरे सिक्षक के साथ साजह करेगे और आपकी पदस्था अपना किस जिले में, किस विध्याले में हैं सियम नितीश ने जनता दर्बार में कुछ 47 लोगों की सुनी समस्याई बीतदिन बिहार के मुख्यमंत्री निदीश कुमार के द्वारा जंता दर्बार आयुजित किया गया जिसमें उन्होंने विविन जिलो से पहुँचे कुल 47 लोगों की समस्याएं सुनी और उसका समधान किया वहें सुरान इस दर्बार में समस्तिपूर जले से मुहमद कलमुदीन पहुचा जिसके द्वारा मुख्यमंत्री से गुहार लगाते वे कहा गया कि मैं दिव्यांग हो और मुझे बैटरी चालत ट्राइ साइकल चाहिए ताकि मुझे आवागवन में सुधा हो इस पर मुख्यमंत्री के द्वारा समाज कल्यान विभाग को समुचित कारवाई करने का नर्देश दिया गया वहीं दूसरे फडियादी के द्वारा कहा गया कि मैं वर्स 2019 में असना तक पास कर चुकी हूँ लेकिन अब तक मुझे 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 मंत्री बाली का असना तक दोजना का लाब नहीं मिला है ऐसे में इस पर सक्षा विभाग को समुचित कारवाई करने का नर्देश दिया गया वहीं बकसर जले से आये उदय कुमार उज्जय ने सरकारी विद्यारे परिसर की जमीन का और समाजिक तत्वो द्वारा अतिक्रमन करने की मुख्यमंत्री शिकायत की मधिपूरा जिला से आये हुए पिंटु कुमार ने मुख्यमंत्री से गुहार लगाते वे कहा कि गौाल पाड़ा प्रखन के सुखा सन पंचायत में सुर्सा नदी द्वारा बरसात के दिनों में पानी का बहाव बढ़ने के कारण भिशन कटाओ के सिती उत्पन होती है ग्रामीनों के सुरक्षा के लिए कटाओ निरुधात मक कारे कराने की क्रिपा करे इस तरह की कर समस्याओं को संकर सीम नितीश के द्वारा उससे जरे संबनत विभाग को काड़वाई करने का नर्देश दिया गया बिहर के 8 DSP को बनाया गया ASP बीते दन बिहर सरकार के सामाने प्रिशासन विभाग के द्वारा अधिसूशना जारी कर यह जानकारी दी गई है कि बिहर पुलिस के 8 DSP को प्रमौशन देते वे ASP बना दिया गया है बतादे के सामाने प्रशासन विभाग के द्वारा जारी के गए अधी सूशना में जन आठ डियस्पी को एस्पी में प्रमोशन दिया गया है भववा के प्रेम चंद सिंग, पुरनिया के रहमत अली, पर्शिम चंपारन के शेख मोहमद अलाउद दीन, पतना के संजय कुमार, सिवान के संजय कुमार, पांडे, लखी सराई के प्रेम सागर और पतना के राम पुकार सिंग के नाम शामिल है मालम हो कि इन सभी पदादिकारियों को अपर पुलिस अधिक्ष के वेतनमान वेतनस्तर बारव में और स्थाय स्थापन पन काड़िकारी प्रभाद दिया गया है सिक्षा विभाग ने DEO को दिया एक और नया टास्क बिहार के सिक्षा विभाग को पट्री पर लाने के लिए बिहार सरकार के सिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचीव केके पाठक के द्वारा कई फर्मान जारी किये जा रहे हैं हाला कि उनके कहीं फर्मान से सक्षकों और सक्षक संग के बीच काफी नराजगी भी बने हुई है इसी कड़ी में अब केके पाठक की ओर से जिलो के D.E.O. को भी एक आदेज दिया गया है जिसके तहत अब उन्हें हर दन एक स्कूल का जायजा लेना होगा और शाम में इसकी रिपोर्ट सक्षा विवाग के अधिकारियों को वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये होने वाली बैठक में देनी होगी बतादे कि केके पाठक के ओर से D.E.O. को कहा गया है कि वह 15 दिनों में 15 किन स्कूलों का रिक्षर करेंगे उसका लिस्ट भेजे और फिर स्कूल का जायजा लेकर उसकी रिपोर्ट भेजे बिहारी बोतरे स्पेशल में आज हम बात करेंगे सहीज सहरवाज हुसैन के बारे में सहीज सहरवाज हुसैन का जन्म आजी के दिन 1960 को हुआ था यह एक भारतिय राज़नत्ग्य और भारतिय जंता पार्टी की केंदरिय 700 गणाव समीती के सदश्य हैं वह भारतिय जंता पार्टी के राश्य प्रवक्ताओों में से एक है हुसैन अटल भिहारी वाजपई सरकार में कपड़ा मंत्री और नागरिक उडियन मंत्री थे वह 9 फरवरी 2021 से 9 अगस 2022 तक बिहार सरकार के उद्योग मंत्री रहे हैं हुसेन 1999 में किसंगंश निर्वाचन छेतर से 13 लोग सभा के लिए चुने गया उन्हें तीसरे वाजपई मंत्री मंदल में राज्य मंत्री के रूप में निउक्त किया गया था और उन्हें अलग-अलग समय पर खादी प्रसंसकरण उद्योग युवा मामले और खेल और मानव संसादन विकास जैसे विविन विभागों का कारे भार संभाला था उन्हें 2001 में कोईला मंत्राले का स्वतंद्र प्रभार दिया गया और सितंबर 2001 में नागरिक उडियन पोटफोलियो के साथ काबिनेट मंत्री के पदपर पदोनत किया गया जिससे वा भारत सरकार में अब लोग सभा में फिर से प्रवेश किया उन्होंने दोहजार नौ में भागलपूर से फिर से 15 लोग सभा में प्रवेश किया विहार बिजनस करनेक्ट दोहजारतेईस में 30,000 करोड का इन्वेस्टमेंट 13 और 14 दिसंबर को बिहार की राजदानी पतना में अयूजित होने वाले बिहार बिजनेस कनेट 2023 में बिहार सरकार के उद्योग विभाग के द्वारा खास तयारी की जा रही है मालम हो कि समिट में 16 से अधिक देशों के प्रतिनीधी शामिर होंगे इस बारे में उद्योग विभाग के अपर मुख्य सचिव आमिर सुभानी के द्वारा जानकारी दे सहमती दे दी गई है बिहार में 35 से 49 हजार करोड के बाजार उपलब्ध है इसके लावा बिहार इंफ्रास्ट्रक्चर के छेतर में भी काफी बहतर कर रहा वहीं यहां स्कल्फोर्स की भी उपलब्धता है उन्होंने बताया कि समिट में 4 से 5 चरणों में M.O.U. होगा जिसम परिक्षक भरती के दूसरे चरण के तहट 9 दिसमबर 2023 को कक्छा 6 से 8 तक के लिए अलग-अलग विश्यों की ली गई परिक्षा की आंसर की बिहार लोकसिवा आयोग यानिकी BPSC के द्वारा आयोग की आधिकारिक वेबसाइट www.bpsc.bih.nic.in पर जारी कर दी गई है पता दे कि 9 दिसमबर को कक्छा 6 से 8 के गनत एवं विज्यान, समाजिक विज्यान एवं भाषा विश्यों के लिए लिए लिखित परिक्षाय उजित की गई थी जिससे सम्बंधित प्रशन पुस्तिका श्रिंखला एके सभी प्रशनों के आपबंधिक उत्तर जारी किये ग 8 जन्वरी से शिरू होगी अगनीवीर की भरती रैली 8 जन्वरी 2024 से बिहार के बेगुसराय के कटिहार के गड़वाल मैदान आर्मी कैंप में अगनीवीर की भरती रैली होने वाली है जो के 18 जन्वरी 2024 तक चलेगी ऐसे में इस भरती रैली राजे के कुल 12 जिलों के युवा भाग लेने वाले हैं इस बारे में डियम रोशन कुस्वाह के द्वरा जानकारे देते वे बताया गया कि सभी युवाओं को जो इसमें भाग ले रहे हैं वा अपने साथ अपना जला से नडगत आवास के जाती प्रमान पत्र, SP द्वारा नडगत आच्टन प्रमान पत्र और सैचनिक प्रमान पत्र ले कर पहुंचे महीं मालम हो किस भरती रैली में 8 जनवरी को नर्सिंग सहायक एवं नर्सिंग सहायक वेटनरी के लिए रैली होगी तो महीं 10 जनवरी को सिपाही फार्मा 15 जनवरी को अगनिवीर जीडी 16 जनवरी को अगनिवीर तकनिकी और अगनिवीर ट्रेट्समैं 17 जनवरी को अगनिव Q feet. 2023 के आवीदन के लिए आविश्यक सूट्चा चारी की गई है जिसके तहट कक्चा一 से पांच के लिए आटके लिए कख्चावार पद्ष्रिजित किये गए है जिसमें कक्चा ये पांच के लिए पदों कुल संख्या 5534 है तो वही कक्षा 6 से 8 के लिए पदों की कुल संख्या 1745 है ऐसे में दोनों को मिलाकर कुल पदों की संख्या 7289 हो बता दे कि इन पदों के लिए जो सैशनिक युग्यतार निर्धारित की गई है उसके अनुसार बी डियरेड डिप्लोमा जो विसे इस कक्षा में डियरेड के समकचो इस परिक्षा में अहरता प्राप्त करना किसी भी आविदा को रोजगार का अधिकार नहीं देगा क्योंकि यह परिक्षा न्युक्ति के लिए केवल एक पातरता मापडंड है विग्यापन के संबन में विस्रत जानकारी एवं ओनाइन आविदन के सब्सक्राइब के लिए वेबसाइट स्टिटी पी एस कोलंब स्लैस स्लैस बी एस इबी स्टी डी डॉट कॉम पर विजिट करें बिहार में बढ़ेगी कंकनी बिहार में मौसम ने अब करवट बदल दी है पचुआ हवा की प्रवासे राजधाने सहे जिलों के तापमान में गिरावट आने से ठंड में बढ़ोतरी हुई है मौसम विज्यान किंद्र के वरिष्ट विज्यानिक डॉक्टर आसीश खुमार के नुसार अगले पांच दिनों के दौरान सुभा के समय राजधी के अधिकांस भागों में हलके से मध्यमस्तर का कोड़ा चाय रहने का पु शेहरी छेत्रों में भी कंकनी बढ़ा दी है मौसम विज्यानी आशीश कुमार ने बताया कि प्रदेश में ठंड किस्ति बनी रहेगी दिन में धूप निकलने की वज़े से शाम में तापमान गिरने के साथ कंकनी का एससास होगा कुछ जगों पर धुन के कारण दृष्ष से ही यूनिक आईडी लागू कर दिया गया है इस बारे में यूजी सी के अध्यक्ष प्रोफेसर एम जगदीश कुमार के द्वारा जानकारी देते वे बताया गया कि एक राष्ट्र एक छात्र के तहट अब हर स्टुडेंस की एक पहचान होगी इससे ऑटोमेटिट पर्म मददकार होगी यह डिजी लॉकर वा एकेडमिक बैंक ओफ क्रेडिस से जुड़ा होगा ऐसे मिंसे सेचनिक योगिता वस सर्टिफिकेट की जाच अलग से नहीं करनी होगी और साथी नौकरी के सत्यापन में भी आसान होगा मालू हो कि इसके लिए यूजी सी के ओर से एक क परणकारी नहीं दी गई है लेकिन प्रशासन के ओर से इसकी तैयारी शिरू कर दी गई है पतादे किसको लेकर बीत दन विहार सरकार के जल संसाधन मंतरी संजय जहा के द्वारा पौडा गाउं पहुचकर कामकाज का जायजा लिया गया इस तोरा नहों ने गया डैम का नर यारी को लेकर अधिकारियों को मंतरी के द्वारा कई फीड़बैक भी दिये गया वहिस दुरान मंतरी संजय जहां पत्रकारों के सवाल से भी बचते नजर आए आर्टिकल 370 पर फैसले के बाद विपक्षी दलो का बयान सुप्रीम कोड के द्वारा जमो कश्मीर से धारा 370 को हटा दिया गया है ऐसे में अब पूरे देश में जो समधान लागू है वह समधान जमो कश्मीर में भी लागू होगा वहीं अब सुप्रीम कोड के इस फैसल के द्वारा कहा गया कि सरवुच नयाले के फैसले पर जेडियू को कोई भी राजजितिक टपनी नहीं करनी लेकिन किंद सरकार से उमीद जरूर है कि समधान के अनचे 371 ए से लेकर जैड तक जिसमें गुजरात और महराश्टर को विसेश श्रीनी का दरजा हासिल है इस पर कॉंग्रस प्रवक्ता असीत नाथ तीवारी के द्वारी कहा गया कि धाला 370 कई प्रावधानों को कॉंग्रस के द्वारा पहले ही अटा दिया गया था अब कुछ प्रावधानों को नरेंदर मोदी ने भी हटा दिया है सुप्रीम कोट का फैसला स्वागत युग्य है और देश हत्मे हैं तेश्वी के गढ़ में चिराग पासवान का सीयम नतीश पर हमला बीतर दिन जमुई सांसद और रालोजपा प्रमुक चिराग पासवान रागोपुर पहुंचे जो बिहार के उपमुख्य मंतरी तेश्वी आदव का निरवाचन छितर है इस दोरां चिराग पासवान के दोरा बिहार के मुख्य मंतरी नितीश कुमार पर जमकर हमला बोला गया और उन्हें कहा कि बिहार में पुलिस का एकवाल पूरी तरह से खत्म हो चुका है यहां आए दिन लूट हत्या बरातकार लूट पार जैसी घटनाई घरती रहती है अब यहां आम बात हो गई है लेकिन इन सब पर बिहार के मुख्य मंतरी नितीश कुमार के द्वारा एक भी बयान नहीं दिया जा रहा और उन्हें कहा कि बिहार के दूसरे व्यक्ति जो बिहार का प्रति निधितों करते हैं और इसी रागोपुर्वधान सभा से आते हैं उनके ही छेत्र में एक नाइट गाड की गोली मार कर हत्या कर दी गई थी खटना के इतने दन बीच जाने के बाद भी अब तक वैशाली पुलस के हाथों कुछ नहीं लगा है एक भी अपरादियों की पहचान नहीं की गई है भारत और साउथ अफरीका के बीच खेला जाएगा आज दूसरा T20 मुकाबला भारत और साउथ अफरीका के बीच बीते रविवार को होने वाला पहला T20 अंतराश्ट के क्रिकेट मैच लगातार बारिश के कारण रध हो गया था तो वहीं अब आज यानी की 12 दिसंबर को भारत और साउथ अफरीका के बीच खेले जाने वाले तीन मैचों की T20 सिरीज का दूसरा मुकाबला खेला जाने वाला है मालमों कि आज का यह मुकाबला गर किबराहा शेहर के सेंट जॉर्ज पार्क क्रिकेट स्टेडियम में भारतिय समय के अनुसा शाम आठ बच कर 30 मिनट पर खेला जाएगा मालमों कि भारत ने साउथ अफरिका के खिला पिछली चार T20 सिरीज में से दो में जीत हासल की है जबकि अन्य दो मैच डौर रही वहीं आखरी बार साउथ अफरिका के दोरा भारत को T20 सिरीज में ऑक्टूबर 2015 में हडाया गया था उन्होंने भारत में दो शुने से जीत हासल की थी दोनों टीमों के बीच अब तक 24 T20 मैच हुए है जिसमें भारत 13-10 से आगे है बतादे कि सेंट जोर्ज पार्क क्रिकेट इस्टेरियम में अभी तक 3 T20 मैच खेले गए हैं इनमें से दो मैच पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम में जीते हैं और एक मैच पाद में बल्लेबाजी करने वाली टीम के नाम रहा है इस मैदान पर पहले बल्लेबाजी करते वे औसत स्कोर 99 रन है वहीं इस मैदान पर सबसे बड़ा स्कोर 189 रन है भारत की तिहास में आज की तारीक है कई कारणों सिदर्ड गुलाम वंश के सासक इलतु तमीश ने 1232 में गौलियर पर कबजा किया भारत की राजधानी 1911 में कलकत्ता से दिल्ली इस्थांतरत की गई भारतीय संसत द्वारा पुर्वराजाओं को प्रदान की जाने वाली सभी सुविधाए 1971 में रद कर दी गई टी एन्शेशन 1990 में मुख्य नडवाचन आयोग थुए भारत एवं बांगलादेश के मध्यर 1996 में गंगा जल के बटवारे को लेकर 30 वर्षिय संधी पर हस्ताक्षर हुआ भारती 2001 में निपाल को दो चीता हेलिकॉप्टर और हतिया दिये प्रशासनिक सुधार आयोग के अध्यक्ष एम विडपा मोईली ने 2008 में सरकारी करमचारियों के सेवा निगमों में व्यापक बदलाओ की सिफारिस की रमन सिंग शत्रसगर के वस्तिवरास सिंग ने मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री पदगी सपतली सुतन्ता सिनानी और हिंदू महासभा के अध्यक्ष बाल कृष्ण सिवराम मुझे का जर्म 172 में हुआ तमिल एवं हिंदिफ फिल्म अभिनेता रजनी कांथ का जर्म 1950 में हुआ, 1982 बैच के IPS अधिकारी और मुंबई के आतंक विरोधी दस्ते के प्रमुक हेमंत करकरी का जर्म 1954 में हुआ टेरिस खिलारी ट्रेसी ओस्टिन का जर्म 1922 में हुआ, भारत के क्रिकेट खिलारी युवरास सिंग का जर्म 1981 में हुआ, राश्ट्र कवी के रूप में विख्यात प्रसद हिंदी कवी मैथली शरन गुप्त का निधन 1964 में हुआ, करनाटक के पुर्व मुक्य मंत्री जे ए इसके में आजम बात करेंगे इंडिया पोस्ट पेमिंट्स बैंक खाता के बारे में, सोशल मीडिया पर कहीं सुचना वारल होती है, लेकिन सभी सच हो, ये जरूरी नहीं है, इसी कड़ी में आजम बात करेंगे इंडिया पोस्ट पेमिंट्स बैंक खाता के बारे में, दरस साझान ना करे he Maced horizontally और फीचर से इंस्टाग्राम को करे से क्योर्ट मिटी हैं उस्टाग्राम उज्ट की प्राइवसी को मेंटेइन करने के लिए जिरूरत के विग्यापरा और के लिए करते हैं यह अग्रेसिव मार्केटिंग का तरीका है जिसमें कुपीस की मतर से यूजर्स की सर्च हिस्ट्री को ट्राक करके उनकी पसंद ना पसंद का नुमान लगाया जाता है अभी तक सोचल मीडिया प्लाटफॉर्म पर बिना यूजर्स की जानकारी के डेटा ले लिया आता था लेकिन मिता की इंस्टाग्राम के लिए ब्लोग भी कर सकते हैं अर्टिकल 370 के फैसले को प्रधान मंतरी मोदी ने किया स्वागत बीदे दिन सुप्रीम कोड के चीफ चस्टिस डिवाल चंद्रचूर के द्वारा फैसला सुनाते वे इस साफ कर दिया गया कि अब जमू कश्मीर में अनुछे 370 दुबारा लागूर नहीं होगा वहीं अब इस पर प्रधान मंत्री नरंदर मोदी के द्वारा ट्वीट कर कहा गया कि आर्टिकल 370 हटाने को लेकर सुप्रीम कोड का आज का नर्नाय अतिहासिक है जो 5 अगस 2019 को संसद में लिए फैसले पर सेवधानिक मोहर लगाता है इसमें जमू कश्मीर और लद्दा के हमारे भाई बहनों के लिए उम्मीद उनती और एक्ता का एक ससक्त संदेश है मारानिय कोड के स्पेसले हमारी राश्ट्रिय एकता के मूल भाव को और मजबूत किया है जो हर भारतवासी के लिए सरबो पड़ी है मैं जमू कश्मीर और लद्दा के अपने पड़िवार जनों को विस्वास दिलाना चाहता हूँ कि आपके सपनों को पूरा करने के लिए हम हर तरह से प्रतीब बढ़ है हम यह सुनश्चित करने के लिए संकल्प बढ़ है कि विकास का लाब समाज के हर वर्ग तक पहुंचे आर्टिकल 370 का दंस जिलने वाला कोई भी व्यक्ति से वंचित न रहे आज का निर्ण है सिर्फ एक कानूनी दस्तावेज ही नहीं है ब बीते दिन काडोबारी बाजार के पहले दिन सिंसक्स पहली बार 70,000 के अस्तर के पार पहुंचा है वहीं निफ्टे 21,000 के अस्तर के पार पहुंचा बता दे कि बीते दिन काड़ोबार के अंत में BSE का 30 शेर वाला सेंसेक्स 102.939 अंक यानि सुने दिसमलो एक पांच प्रतीशत की तेजी के साथ 79,928.5 तीन अंक पर बंद हुआ वहीं NSE का 50 शेरो वाला इंडेक्स निफ्टी 27.7 सुने अंक या सुने दिसमलो एक तीन प्रतीशत बढ़कर 20,997 दिसमलो एक सुने के अस्तर पर बंद हुआ मालम हो कि बीते दिन जिन पांच शेर में बरहत देखी गई उसमें अल्ट्रा टेक सेमेंट, निसले, इंडिया, पावर ग्रीड, इंसेट बैंक और टाटा मोटर्स के नाम शामिल है महिस के लावा जिन शेरो में गिरावर देखी गई उसमें अक्सेस बैंक, महिंदरा एंड महिंदरा, मारोती, सुजुकी और बजास, फिलसर्व के नाम शामिल है हम प्रते दिन आप से पांच ऐसे जरुरी सवाल और उसे जिरे जवाब बताएंगे जो की बिप्यासी, बिहार पुलिस, दरोगा समित, स्सी जैसे अनिप्रतियोगी परिक्षाओं में काम आएंगे सवाल इतिहास, बिहार स्वीशल, पिग्यान, करेंट अफियर्स और भुगोल से रहेंगे, पूछे के पाच्च सवाल में आपने कितना सही उतर दिया, यह हमें कॉमेंट करके जरुर बताएं हमारा पहला सवाल है, हाली में किसको, युनिस्को की अमुर्थ सांस्कृतिक विरासत की सूची में शामिल किया गया है ऑप्षिने कुजरात राजी के गरबार नरत्य, ऑप्षिनी पन्जाब का भांगरा, ऑप्षिनी बिहार का जीजियां, ऑप्षिनी मनिपुर का लाई हरोबा अगला सवाल, हाली में भारत सरकार के संस्कृति मंतराले द्वारा किस प्रोज़क्ट को सुरुकिया गया है Option C, मेरा गाउं मेरी धरोहर, Option D में से कोई नहीं इसका सही उत्तर है Option C, मेरा गाउं मेरी धरोहर अगला सवाल, हाली में कहां में, उन सठवा Fertilizer Association of India का वार्सिक सेमिनार शड़ हुआ है Option A, Option B, नई दिल्ली, Option C, हर्याना, Option D, चंडिगर इसका सही उत्तर है Option B, नई दिल्ली, अगला सवाल, बिहार में पहली जैन संगीती कहां हुई Option A, वैसाली, Option B, राजगीर, Option C, पाठले पुत्र, Option D, नालंदा इसका सही उत्तर है Option C, पाठले पुत्र अगला सवाल, बिर्सा मुंडा के निर्तितु में कौन सा विद्रो हुआ था Option A, कोल विद्रो, Option B, भूमीज विद्रो, Option C, संथाल विद्रो, Option D, मुंडा विद्रो इसका सही उत्तर है Option D, मुंडा विद्रो बीते दिन हमारे दुरा पूछे का सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों न प्रजाब हमें मारे Comment Section Box में लिख कर दिया था जिन्होंने हमारे दुरा पूछे का सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल है अपना जवाब हमें मारे Comment Section में लिख कर जरूर बताएं आज के लितना ही बिहार के तमाम कबलों के साथ बने रहने के लेखते रहें बिहारी निउस और साथ ही अगर आप YouTube से देखना है चनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप Facebook से देखना है तो पेस को फॉलो करना ना भूले धाने बाद